दोस्तो हम यहाँ पे आगे हैं अपने pivot के last chapter में यह last है but not the least यहाँ पे हम देखने जा रहे हैं कि हम दो sheets को एक में merge कैसे करेंगे और एक pivot कैसे बना सकते हैं आप लोगों को पता ही होगा जब भी आप pivot बनाते हैं हर एक sheet का एक pivot बनता है बट यह power pivot के through possible है आप दो sheet का single pivot बना सकते हैं तो इसमें हम यही सीखने वाले हैं और अगर अभी तक आपने मेरे pivot की series का chapter 1 से लेकर chapter 11 तक नहीं देखा है तो आप जाके तुरंत देखिए क्योंकि अगर आपने यह देख लिया तो आपको end to end pivot table use करना आ जाएगा तो बिना time waste के हुए अपने chapter 11 में move होते हैं और यह सीख लेते हैं दोस्तों हम आ गए हैं pivot के chapter 11 में यहाँ पे हम सीख रहे थे power pivot last वाले chapter 10 में हमने सीखा था दो data को एक module के अंदर merge के से करते हैं जिसके थूँ हम power pivot बना सकते हैं मतलब दो अलग-अलग data को हम एक pivot के अंदर कैसे pull कर सकते हैं तो यहाँ पे भी हम last module है यह chapter 11 यहाँ पे हम सीखेंगे उन दो module के थूँ हम एक single pivot कैसे बना सकते हैं तो यहाँ पे हमने last time चोड़ा था जहाँ पे हमारा customer data था और order data था इसका हमने power pivot बनाया था तो हम अगर power pivot में वापस जाना चाहें तो कैसे जाएंगे हमने अपने table में click किया power pivot जो सबसे उपर option है उ आपको इसमें click करना है तो जो आपका module बना हुआ था power pivot के अंदर वो automatically open होके आ जाएगा जी हाँ कुछ इस तरहीं किसे तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास नीचे customer data है और order info भी है order data जो है हमारा दोनों data हमारे पास available है मैंने इनको power pivot में pull कर दिया अब मैं इ pivot table आएगा आपको इस pivot table में click करना है और आपको pivot table जो सबसे पहला option आरा drop down वो से click करिए यह बोलता है new worksheet में चाहिए तो मैंने का जी हाँ new worksheet में चाहिए और इसने हमें एक pivot table बना के दे दिया यह मैं इसका name change कर देता हूँ मैं लिग दिया pivot table अब मैं इसका display change कर देता हूँ मैं pivot table options में जाता हूँ, display में जाता हूँ, classic view में जाता हूँ और okay classic view मुझे इसलिए पसंद है क्योंकि मुझे drag and drop inboxes में नहीं करना पड़ता मैं सीधा जहां पर यह मेरा मन करे मैं उस column या उस row में आके drag and drop कर सकता हूँ इसलिए मैं pivot को हमेशा classic view में change कर देता हूँ तो अब हम लेंगे customer data से जो कि हमारे ये data है जिसका ये headers हैं अब हम customer data से pick करते हैं country, country मैं pick करता हूँ और यहाँ पर drop कर देता हूँ, तो आप यहाँ पर देख सकते है country हमारे पास आ चुकी है, similar cases में मैं अपना customer data को close करता हूँ, अब मैं order data के अंदर आ गया हूँ, order data हमारी द स्क्रॉल करके मैं freight ले लेता हूँ और freight values में drop कर देता हूँ, तो यह देखिए, यह numbers हैं तो इसने हमें sum दे दिया, तो sum of freight, तो अब आप देखिए मैंने 2 sheets से एक single pivot pull किया और उसके according मैंने यहाँ पर data present कर दिया है, जैसे मुझे country मेरी आईए customer data से और order info से मेरा आया है freight, freight data का मतलब total amount, तो यह देखिए, इससे 2 sheet का pivot बनाया, pivot का data हमें एक pivot में लाके दे दिया, हमें 2 sheet के अलग-अलग pivot नहीं बनाने पड़े, हमने last chapter में अपने data model में 2 sheet को link करना सीखा था, जब हम 2 sheet को link कर देते हैं power pivot के अंदर, तो हम एक single pivot बना सकते हैं, जितने भी sheets available हैं हमार अब जो है friends, यहाँ पे हम अपनी pivot की series को, जितने भी chapters हैं, जो starting से 1 से लेकर 11 तक, हम यहाँ पे close करते हैं, अब हम आगे और नईने चीज़े सीखेंगे, अगर आप लोगों को pivot end to end सीखना है, तो आप इन chapters को जरूर read out करिए, जरूर try करिए, इन सब की excel file आपको description में link मिल जाएगे, आप वहाँ से download करके practice करिएगा, आप अगर chapter 1 से लेकर chapter 11 तक सारे practice करते हैं, तो I'm sure friends, आप लोगों को pivot बहुत ही अच्छी तरह आजाएगा, तो यहाँ पे अपने pivot का chapter close करते हैं, आशा करता हूँ आप लोगों को पसंद आगई होगी ये वीडियो, अगर जाएगे, वीडियो पसंद आई है तो इसे like करना है, subscribe करना है, bell आई कन प्रेस करना बहुत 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 ज़रूरी है, क्योंकि इसके बाद भी बहुत सारी नए नए वीडियो जाने वाली है, अगर आप bell आई कन प्रेस नहीं करेंगे, तो इन सारी वीडियों से हाथ दो बैटेंगे तो bell icon प्रेस करना बहुत जरूरी है और अपने comment जरूर देना कि ये pivot की series ये pivot का पूरा chapter 1 से लेकर 11 तक आपको कैसा लगा और आपने इस से क्या क्या सीखा तो आशा करता हूँ आपके comment जरूर आएंगे और मेरी तरफ से आपको reply जरूर मिलेगा तो यहां पे अफसर है दिपावली का आप सभी को तेह दिल से happy दिवाली आप ऐसे ही सीखते रहें ऐसे comment देते रहें ऐसे प्यार देते रहें आप सभी के लिए मैं और वीडियो लाता रहूंगा जै हिन जै भारत और हम ऐसे ही सीखते रहेंगे